साधु बनने का मतलब आदमी घर द्वार शांति के लिए जो है साधु के चोला धारण करता है अपने मुक्ति के लिए, उसमें भी शांति न मिले तो क्या फायदा।
तो महाराज जी, रात में भजन करने का क्या अनुभव होता है या कोई अलग महत्व होता है?
रात में हम नहीं अनुभव होता है। रात में क्या है, वातावरण शांत रहता है, उसमें देवात्मा के भी कुछ ऐसी आत्मा के भी वो चलता है, वो शांति रहता है। इसलिए हमारे संत हुए जो दिन भर सोए और रात में जगे। मेरा भी पहले के नियम था, मैंने दूसरे कुटिया पर रहता था, पीछे कुटिया है तो वहाँ रहता था। मैं बारह बजे रात साढ़े बारह बजे के तो जग जाता था और जग के दुनिया सो रही है, मैं जप करता था। योगी को संसार जब जगे तो योगी को सोना चाहिए। संसार के संसारिक लोग को जो रात्रि है वो हमारे लिए दिन है, जो उनकी दिन है वो हमारी रात्रि है। तो गीता में तो इसके जो है अर्थ है अलग हिसाब से लगाया जाता है। ये हिसाब है कि जैसे संसार के लोग जिसमें समझते कि मैं जगा हुआ हूँ, संसारिक काम करते वो समझते कि हम जगे हैं, लेकिन मैं उसमें सोना उनको समझते कि वो सो रहे हैं। जो माया से अलग होना ही जगना है या माया में लिप्त होना ही सोना है, ये शास्त्र का नियम है।
जी।
मैं विशेष पढ़ा लिखा नहीं, लेकिन अपना जानता हूँ कि भगवान का नाम सत्य है।
तो महाराज जी, जो नागा साधु होते हैं, आप नागा बाबा हो, वैष्णव नागा बाबा, तो इसका क्या रहस्य होता है?
हाँ हाँ, वैष्णो नगर।
जो nagaonkarehsya काफ़ी गूढ़ है।
मैं अभी अभी बताऊं। पहले के युग था, राजा के शासन था, जिसमें सन्यासी जो है सब शिव भक्त, शिव भक्त जो है ना, जैसे आज मुसलमान जो है हिंदू को, हिंदू से जलते, हिंदू को परेशान करते, उस समय कड़ुआ सत्य है। ऐसे हमारे समाज में जो है बोलने की रोक किया गया है, लेकिन सत्य बोलने के मैं कभी भी सत्य बोलना चाहता हूँ, भले गर्दन अलग हो जाए लेकिन सत्य बोलना चाहिए। तो ये लोग जो है हमारे वैष्णव को नष्ट करने के चक्कर में थे कि वैष्णव रहे ही नहीं, केवल शैव ही शैव हो। और ये लोग मारते थे, कोई ना मिले तो आटे के बना के भी जो उसको जो है मारते थे तलवार से। जब पाप के घड़ा बढ़ता है तो कोई महापुरुष भगवान या महापुरुष भगवान भेजते अपने कोई सेवक को। तो उस समय स्वामी रामानंदाचार्य जी के प्रादुर्भाव हुआ था, हमारे आचार्य, हम रामानंद, रामानंदी वैष्णव हैं तो उसमें जो है उनके एक शिष्य हुए बालानंद स्वामी, जो राजा के राजकुमार थे राजस्थान के, अब मैंने ध्यान नहीं है।
जी।
तो राजा ने दिया उनको राजकुमार को कि स्वामी जी आप स्वीकार कीजिए शिष्य के रूप में हमारे राजकुमार को। तो वो राजकुमार थे, तो उनका संस्कार भी अलग था। तो उन्होंने सोचा कि रे तो बड़ा हो रहा है, हमारे वैष्णव को नष्ट कर रहा है। तो उन्होंने शुरू बनाया जो है एक अखाड़ा के संगठन किया।
अखाड़ा जैसे गुरु गोविंद सिंह ने जो है खालसा पंथ बनाया, उस प्रकार अखाड़ा के संगठन किया तो वो लोगों ने भी बनाया संन्यासी अखाड़ा और हमारा वैष्णव अखाड़ा।
जी।
तो वैष्णव हमारे चार संप्रदाय है वैष्णव में। चार संप्रदाय हमारे तो चारों संप्रदाय इसमें ऐसा नियम है कि जैसे हमारे तीन मुख अखाड़ा है, जैसे दिगंबर निर्मोही निर्वाणीय दिगंबर तो दिगंबर राजा है। दिगंबर अखाड़ा के स्थापना बालानंद स्वामी ने किया और तीन अखाड़ा बनाया। तो तीनों अखाड़ा में चारों संप्रदाय के महात्मा नागा बनाए जाते। नागा में क्या होता है, एक शपथ लिया जाता है। शीश तो हम जिन गुरु के हैं उन्हीं गुरु के शीश रहेंगे, लेकिन दूसरे नागा के नाम से वो जैसे हम हैं तो हम किसी को नागा बनाएंगे, तुमको नागा बनाएंगे, तो हमारे नाम से वो अखाड़ा में संस्कार शपथ लेना पड़ता है। जैसे हमारे में है लक्ष्मी या तुलसी, लक्ष्मी जी के एक सिक्का होता है लक्ष्मी जी के चित्र वाला, और जो है उससे हम शपथ लेते कि हम अखाड़ा में जो है अलंग से जलंग से नाके से घाटे से चूल्हा से चके गुरु से गुरुद्वारे से मैं अखाड़ा के साथ दूंगा। तो अखाड़ा हमारे संतों की सुरक्षा के लिए बनाए गए। अब क्या हो गया है, सच्चाई ये सुन लो। अब हो गया है कि अखाड़ा के नाम पर नागा बन के और संतों की जो है आश्रमधारियों को दुख देते और उनसे जाके पैसा उनसे मांगते, ये करते, लेकिन हमारे दिगंबर में इसके लिए बहुत रोक है। ये एक संगठन धर्म की रक्षा के लिए बनाया गया। नागा जो है हमारे पहले जो है धर्म की रक्षा के लिए जो और से भी जो है हमारे धर्म के द्रोही हैं उनसे भी लड़े हैं, इतिहास इसका साक्षी है, उससे भी लड़े हैं। अब इसका धीरे धीरे जो है समय के प्रभाव से सब में नाम मात्र के रह गया है, नहीं तो हमारे जुलूस निकलता है उसमें हम लोग के हथियार जो है कि शिक्षा दिया जाता है, हथियार से जो है लड़ाई हुआ है, हमारे सन्यासी वैरागी लड़े हैं, उसमें लच्छू गिरी या भैरव गिरी बहुत वो था, वीर था। तो हमारे जो महात्मा थे वो प्रसन्न किए उनको, मनसा देवी को, है ना, मनसा देवी हरिद्वार में मनसा देवी, उनको प्रसन्न किए तो उन्होंने कहा कि जो है तुम लच्छू गिरी और भैरव गिरी के मार दोगे तुम्हारा विजय हो जाएगा। तो ये लोगों ने उनको मारा तो उससे विजय हुआ, उनके हथियार छीन के आज भी हमारे हनुमानगढ़ी में कभी जाना तो देखना तो बड़ा भारी भाला जो है लगा हुआ है, वो उन्हीं के सन्यासियों के छीना हुआ। और हनुमानगढ़ी भी सन्यासी के ही स्थान था, वो सब छीना हुआ है। तो अत्याचारियों से लड़ने में कोई अधर्म नहीं है, जब कोई भी वो करे अत्याचार करे तो उससे हम लड़ सकते हैं। यहाँ तक कि शास्त्र प्रमाण है कि गुरु भी आदेश देवे शिष्य को लड़ने के लिए कि हमसे धर्म युद्ध करो तो लड़ना चाहिए। इसका प्रमाण है परशुराम जी और भीष्म पितामह, गुरु जी ने आदेश दिया तो लड़े। अर्जुन और द्रोणाचार्य कृपाचार्य ये भी है। तो ऐसा बात है। अखाड़ा आज हम लोग को जो जुलूस निकलता है वो अखाड़ा जो है हमारे संतों की एक हेड ऑफिस है।
संचालन करता है पूरे कुंभ को, और साधु समाज के भी उसको कंट्रोल में रखने के लिए बनाया गया है। लेकिन सब लोगों ने अपने नियम केवल पैसा के ऊपर चल गए, तो ये सब का नियम जो है आनंद खत्म हो गया। नहीं तो हमारे जुलूस निकलता उसमें के, केवल नागा होते थे और आम साधु भी नहीं होते थे।
जी।
लेकिन अब तो भगत जगत भेड़िया धसान कोई जुलूस के जुलूस के कोई आनंद ही नहीं आता। इसीलिए हम लोग का हथियार के हथियार भाजने की हम लोग को प्रथा रही है। हमारे पास में देखोगे तलवार है, अभी तो दो एक ही तलवार है, और तलवार हमारे पास में वहाँ एक पदम फौजी को दे दिया, वो कंपटीशन में दौड़ के करवाया था, तो उसमें हम उसको हम भेंट किया।
हम्म।
और वो ठाकुर है और मर्द स्वभाव के आदमी है। हमारे पास पट्टा है, तलवार दिखाऊं तुमको, तलवार अभी दिखाता हूँ। ये सब जुलूस के लिए रखा गया है।
जी।
हाँ, और समय आने पर चला भी सकते हैं।
जी।
जब ऐसे जो है नौबत आ जाए तो मैं चला भी सकता हूँ इसके लिए।
जी। जी महाराज।
तबीयत ही हमारी बार बार जो अभी दो तीन बार झटका ऐसा दिया कि खा पी के भी शरीर में ऊर्जा के कमी, दम हो जाता है तुरंत। तो ऐसे अच्छा भी है।
तो महाराज जी, तो महाराज जी ज़्यादातर जो नागो महाराज जी जो ज़्यादातर नागा साधु होते हैं वो नग्न अवस्था में रहते हैं।
नहीं, हम लोग वो है ना मर्यादिक हैं, वैष्णव मर्यादिक होता है, सन्यासी नंगा रहते, लेकिन हम लोग दिगंबर, हम तो वस्त्र वाले होते हैं।
जी। अच्छा अच्छा, ये फर्क होता है।
अब ऐसा हुआ है कि अब तो कुछ लोग सिलाया पहनने लगे, नहीं तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि नागा सिलाया हुआ पहरे, लेकिन वो परमहंस जी थे वो पहनने लगे फिर, नहीं तो हम लोग ये चीर वस्त्र है हमारी, ये सिलाया हुआ नहीं रहता है, इसी को पहनते।
जी।
हम वैष्णव हैं, मर्यादी राजा राम जी के, राम जी के हैं तो राम जी मर्यादा पुरुषोत्तम थे, इसलिए हम लोग वस्त्र वाले होते हैं।
जी। जी।
और सन्यासी और जैनी नंगा होता है बिल्कुल, इतना ही अंतर है।
और महाराज जी कहते हैं जब नागा साधु को जब गुस्सा आता है तो उसके बाद सीधा उस मनुष्य पर काल मंडराता है।
हम्म। हाँ देखो, साधु तो गलत में गुस्सा होता नहीं है, होता है जब अन्याय, जब कोई रुक नहीं रहा है, मारने मरने मारने की वो है धर्म की जो है, तो उस समय गुस्सा होता है। कहावत है कि जो है गृहस्थ जो है, गृहस्थ मतलब डाकू से साधु बना जाता है, और यदि साधु डाकू बने तो कितना भयंकर हो जाएगा, ये अनुमान की बात है ना।
जी।
डाकू से तो साधु में आते, और वो जो है हो जाए तो कितने जो है भयंकर हो जाएंगे। तो तो भयंकर होता ही है, वो तो पिछले से अपने परिवार को ख़त्म करके आया है, परिवार से नाता तोड़ के आया है, तो तो भयंकर होगा ही, ऐसा बात है।
जी जी, हमें कुछ आशीर्वादी रूप में आप कुछ ज्ञान देना चाहें।
ज्ञान जो देखो गृहस्थ के लिए सबसे बड़ी भगवान के पूजा लोग कहते, पूजा करते, हमारे परिक्रमा देते झाड़ी के लोग। लेकिन मैं ये सच्चा परिक्रमा उनको बताना चाहता हूँ। मेरे जो समझ है, मैं कोई विद्वान नहीं, वो नहीं, लेकिन सच्चा पूजा मैं यही समझता हूँ कि ईश्वर ने जो कानून, जो ईश्वर ने बनाया, भक्ति रूपी ज्ञान रूपी जो कानून बनाया है, उसके पालन करना ही सच्चा पूजा है। गृहस्थ के लिए मैं तो ये आदमी को वो कहता हूँ कि जो अपना माता पिता के अपमान करता है, हमारे पास में बिल्कुल मुंह न दिखावे। क्या ताराचंद, सच्चा पूजा जो है गृहस्थ के लिए मातृ पितृ भक्त बनना चाहिए, और साधु के लिए गुरु के, माता पिता, स्त्री के लिए पति के, सास ससुर के सेवा। ये पूजा करने के बाद कोई मंदिर में जाए।
अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सनातन संस्कृति सेवा यात्रा को हम इसी प्रकार आगे बढ़ाते रहेंगे। आप भी उसमें हमारा बढ़ चढ़ कर सहयोग करें, हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ। मिलते हैं किसी आने वाली वीडियो में, तब तक के लिए जय जय श्री राधे।